दोस्तों, क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आप devops के interview देने गए हो और वहां पे आपसे पूछा गया है do you have experience in Kubernetes? फिर आप एकदम खुश होके हाँ बोलते हो और नेक्स्ट क्वेश्चन आता है can you explain the scenario how we will be fixing crash loop back off error? And वहीं पे आपकी हवा टाइट हो जाती है कि आपको scenario-based questions नहीं आते हैं। दोस्तों, एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम हो रही है आजकल मार्केट में कि जब इंटरव्यूज में scenario-based क्वेश्चन पूछने लगते हैं तब वहां पे बहुत सारे कैंडिडेट्स रिजेक्ट हो जा रहे हैं। इसके बहुत सारे रीजंस हैं। चलिए आज की वीडियो में जानते हैं कि अगर आपसे scenario-based क्वेश्चन पूछा गया तो उसका आंसर कैसे करना है, क्या-क्या रिसोर्सेज यूज करनी है, कैसे interview के लिए प्रिपेयर करना है, हर कोई चीज आपको इसी वीडियो में मिलेगी। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है train with shubham चैनल पे और आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं DevOps scenario based interview questions के बारे में कि क्यों इंपॉर्टेंट होते हैं scenario-based क्वेश्चन, क्यों क्लियर नहीं कर पा रहे हो आप devops के इंटरव्यूज, क्यों आपको पास्ट रूल यूज करना चाहिए जब भी आपको आंसर करना है scenario-based क्वेश्चन को, और मैं कैसे आंसर करूंगा जब भी मुझसे कोई क्वेश्चन पूछा जाएगा, कैसे आप एआई टूल्स को लेवरेज कर सकते हो scenario-based interview के लिए। रिसोर्सेज चाहिए, इस वीडियो के एंड तक आपको वो भी मिल जाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं और समझते हैं कि भाई scenario-based questions क्यों इंपॉर्टेंट होते हैं। तो एज अ devops engineer आपका जो काम रहता है वो 100% हैंड्स ऑन रहता है। आपको बहुत ज़्यादा डॉक्यूमेंटेशन या क्लाइंट साइड या कोई भी टीम के मीटिंग्स में इतना ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट नहीं रहता। आपका जो काम रहता है pure hard work, pure hands on आपका काम रहता है। वो नेटवर्किंग हो सकता है, वो पॉड्स हो सकते हैं, Kubernetes के clusters हो सकते हैं, वो कुछ भी हो सकता है, कंप्लीटली हैंड्स ऑन। इसीलिए आपको आजकल scenario-based क्वेश्चन पूछने लगते हैं। पहले कैसा होता था 2021-22 में जब devops भी इंडियन मार्केट के लिए, बाहर के मार्केट के लिए नया-नया था, आपसे बस क्वेश्चन, टिपिकल क्वेश्चन पूछे जाते थे कि डॉकर के क्वेश्चन पूछ लिए, टेराफॉर्म के क्वेश्चन पूछ लिए, Kubernetes के पूछ लिए, एंड भैया सिलेक्ट हो गए। अभी उनकी डिमांड बढ़ गई है। क्यों? क्योंकि मार्केट में सप्लाई भी devops इंजीनियर्स की इतनी सारी बढ़ गई है। तो अगर आपके पास रियल वर्ल्ड एक्सपीरियंस नहीं है, अगर आपके पास हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस नहीं है, अगर आपके पास लॉजिकल थिंकिंग नहीं है, तो आप क्लियर नहीं कर पाओगे ये सारे इंटरव्यूज, क्योंकि आपको scenario-based questions पूछे जाएंगे। बट भैया मैं क्यों नहीं क्लियर कर पा रहा हूँ, मेरे पास तो एक्सपीरियंस भी है। I know ये DevOps scenario-based questions important है, बट मेरे पास भी एक्सपीरियंस है। चलो मैं फ्रेशर हूँ बट मैंने प्रोजेक्ट्स तो बनाए हुए हैं, मेरे पास वैसा एक्सपीरियंस है, मैं क्यों नहीं क्लियर कर पा रहा हूँ? Why you can't clear the DevOps interview? इसका एक सिंपल सा आंसर है, वो है आपका कॉन्फिडेंस, वो है आपका way of thinking in that particular scenario और इन दैट पर्टिकुलर सिचुएशन। आप ऐसे समझो, आप किसी का interview ले रहे हो, आपका रेज्यूमे ऑलरेडी शॉर्टलिस्टेड है, मतलब जो स्किल्स आपके पास है और जो कंपनी को चाहिए वो मैच हो चुकी है, इसीलिए आप interview तक पहुंचे हो। तो पहली बात तो वो अच्छी न्यूज़ है कि you have cleared the resume screening. अब interview क्यों, क्यों नहीं क्लियर हो रहा है, इसका मतलब है जो भी स्किल्स आपने रेज्यूमे में मेंशन की है और वो जो इनकी एक्सपेक्टेशन है उस पे आपका एग्जाम होने वाला है, उसी को interview बोलते हैं। एंड वहाँ पे वो ये नहीं सोच रहे कि आपको वो टूल्स कितने डेप्थ तक आता है या आप उसके मास्टर हो या नहीं, वो वहाँ पे देखने की कोशिश कर रहे हैं कि जो भी आपने टूल मेंशन किया है अपने रेज्यूमे में उसकी लॉजिकल थिंकिंग आप कितने ठंडे दिमाग से सोच सकते हो। एंड इसी के लिए scenario-based क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Scenario-based questions का आंसर 100% आप सही दोगे, it's well and good, but अगर आपने 100% सही नहीं भी दिया तो भी चलता है। वो आपका अप्रोच देखना चाहते हैं कि आप एज एन engineer कैसे काम करते हो। हम लोग जनरली अगर आपसे पूछ लिया जाए कि, uh, let's say एक interview question, how would you solve a crash loop back off error in Kubernetes? So हम लोग ना बहुत वेग आंसर्स देते हैं that I will check the logs, I will describe the pods, I will, I will see if my containers are starting और not. एंड, uh, कुछ लोग तो क्या करते पता है, उन लोग को समझ में आ जाता है कि अच्छा crash loop back off error या फिर कुछ Kubernetes से रिलेटेड है, तो वो क्या बोलने लगते हैं कि Kubernetes is a highly scalable architecture and I would use clusters and ये। अरे वो आपको, वो जानता है Kubernetes क्या है, वो सब जानता है इंटरव्यूअर, वो आपसे अप्रोच मांगना चाहता है एग्जैक्ट प्रॉब्लम की। एंड इसीलिए यहां पे आ जाता है आपका पास्ट रूल। भैया ये पास्ट रूल क्या है? सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा कि प्रॉब्लम क्या है, फिर आपकी अप्रोच क्या है, फिर आप स्टेप्स कौन से लेने वाले हैं, फिर प्रॉब्लम अप्रोच स्टेप्स के बाद जो आप टूल्स यूज करने वाले हैं, एज अ DevOps engineer आपको टूलिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, आप टूल्स कौन से यूज करने वाले हैं वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो एज अ DevOps engineer आपको ये पास्ट रूल यूज करना होता है जब भी आप एक सिनेरियो बेस का आंसर देते हो। भैया इसको कैसे आप यूज करोगे, मतलब how I would give the answers in an interview. अगर मेरे से पूछ लिया गया कि भैया बताओ crash loop back off error कैसे करोगे, तो सबसे पहले आपको प्रॉब्लम समझनी पड़ेगी कि what is crash loop back off error या image pull back off error, crash loop back off, ये जो भी, uh, scenario-based troubleshooting के क्वेश्चंस आते हैं, स्पेसिफिकली Kubernetes की बात मैं नहीं करूंगा बट कोई भी आ सकता है। तो आपको पहले प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। So the problem with crash loop back off error is the containers inside a pod, they keep on starting and restarting, starting and restarting making it a loop. That's why it, no, it is known as crash loop back off error. So that's why our pods are not starting. So the approach I would take as a DevOps engineer would be to check what is my, uh, pod doing. I can do that using kubectl top pod. I'll see if my resources are not exhausted, if my pod's configurations are correct, if there are any secrets or config maps which are improperly configured. I will see all the configurations related to that pod if they are correctly matched or not, be it resources and limits, be it secrets, be it port numbers, be it network, everything I would make sure is in the right place. That's my approach towards this problem. Steps I would take is kubectl logs for that pod, or then I'll do kubectl describe pod, kubectl describe config map. I'll see if my persistent volumes, if my secrets are correctly bound to my pod or not. The tools that I will be using is kubectl monitoring tools like Prometheus to check the alerts and to check the metrics of that pod. And basically using this, I will understand why my container is restarting and starting again and again. तो यहाँ पे मैंने एक solution दे दिया है in my approach using a past rule कि problem को identify किया, approach बताया कि मैं कैसे करूँगा, steps बताया, tools बताए। इससे क्या होता है, इससे ये समझ में आता है कि भाई इस आदमी ने ये पहले भी किया हुआ है। एंड अगर आप इस चीज़ को थोड़ा सा मसाला डाल के थोड़ा सा स्टोरी टेलिंग में बता दोगे तो और मज़ा आ जाती है। फॉर एग्जाम्पल, आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया है, in a CI/CD pipeline the pipeline is failing at a particular stage and the stage is taking a lot of time, how would you resolve that? अब यहाँ पे आपका प्रॉब्लम क्या है? CI/CD pipeline failing and taking time. Approach क्या है मैं बताता हूँ। जब भी आपको ऐसा कुछ प्रॉब्लम आए जो आपने पहले फेस किया हो, कहानी बना सकते हो। For example, in my previous organization there was an instance where we were facing unexpected problems of CI/CD pipeline taking a long time. Now what I did was I compared just to see if the time is actually long based on the last few weeks, and we found out that the time was up by 30 seconds. And then we checked the logs, then we checked the code changes in those 1 week, and we realized there is a tool, there is a library that is old library and which is taking a lot of time to download. Hence what we did, We hash took a hash of that old version and we are now using only those version library which are supported for that application. So we are very mindful that whatever version goes into our pipeline. So इससे क्या हो गया, आपने प्रॉब्लम बता दी, अप्रोच भी बता दी, स्टेप्स भी बता दिए कि भाई पूरे हफ्ते भर के हम लोगों ने लॉग्स देखे, वहाँ से ये आइडेंटिफाई हुआ एंड वहाँ से हम लोगों ने टूल्स में ये पूरा C I C D and Python and logs and जो भी लाइब्रेरी सब बता दिया। प्लस आपने एक स्टोरी भी बता दी, क्योंकि आपको इंटरव्यूअर को एंगेज करके रखना है, आपको सामने वाले को बोर नहीं करना है, क्योंकि सामने वाले को इतने सारे इंटरव्यूज लेने होते हैं कि बेचारा बोर हो जाता है। तो इसीलिए मैं बता रहा हूँ कि थोड़ा सा ना कम्युनिकेशन स्किल्स पे ध्यान दो, कैसे आप अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स को बढ़ा सकते हो उसकी प्रिपरेशन करते रहो। और, अ, मैं ऐसे बहुत सारे रिसोर्सेज भी आपको दूंगा कि कम्युनिकेशन स्किल्स के लिए वर्कशॉप है, interview के लिए एक अलग रिसोर्सेज है, वो सब दूंगा एंड में। अब आपको समझ में आ गया कि मैं कैसे आंसर दूंगा, बट मैंने कहाँ से सीखा है। मैं let's say अभी एक्स वाई जेड कंपनी में काम कर रहा हूँ on X Y Z tool. Let's say जो टूल मेरे से पूछा गया है वो मैंने काम ही नहीं किया, तो मैं क्या करूँगा? तो ऑनेस्टली बता दो आप जो करोगे। जैसे फॉर एग्जांपल मैं क्या करूँगा, मैं तो डायरेक्टली अपने सीनियर्स से बात करूँगा, अपने मैनेजर से बात करूँगा and I will get to a solution of that. I will check the documentation and so on. तो आप ऐसा ऑनेस्टली बता दो कि भैया मैं स्टेप्स क्या क्या लूँगा, मैं डॉक्यूमेंटेशन चेक करूँगा, सीनियर से बात करूँगा, टीम मीटिंग्स लूँगा एंड सो ऑन। वो भी एक अच्छा तरीका होता है अगर आपको कुछ नहीं आता उसको ढंग से बताने का। सीधे सीधे मत बोल दो I don't know. जहां आपने I don't know बोल दिया वहां पे आप गए, interview से आप रिजेक्ट होने वाले हो। तो ये सारी चीजें हमेशा याद रखना। अगर आपको और इन डेप्थ सेशन चाहिए कि how I would give answers in an interview, तो मैं एक मास्टर क्लास भी रखने वाला हूँ ऑन interview, तो मुझे ज़रूर कमेंट में interview करके बता देना और ये भी बताना कि crash loop back off error वाले क्वेश्चन का आंसर आप कैसे दोगे। अभी समझते हैं कि how to leverage AI tools for scenario based interview questions. कि भैया scenario based क्वेश्चन मुझको मिल गए तो मैंने आंसर कर दिया, let's say मुझको वो क्वेश्चन मिले ही नहीं और मुझको पहली बार ये कोई क्वेश्चन आया तो मैं कैसे आंसर करूँगा। इससे अच्छा आप प्रिपेयर्ड रहो। तो प्रिपेयर्ड कैसे रहेंगे, चलो बताता हूँ मैं आपको। आपको जाना है चैट जीपीटी में। चैट जीपीटी में जैसे ही आप गए, आपको एक बहुत ही सुंदर सा प्रॉम्प्ट लिखना है जो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डालने वाला हूं। उस प्रॉम्प्ट को आपको कॉपी कर लेना है और यहां पे पेस्ट कर देना है, एंटर। तो देखो प्रॉम्प्ट क्या है, I am preparing for a Kubernetes related scenario based interview. ठीक है, तो आपने क्या किया, सबसे पहले चैट जीपीटी को एक कॉन्टेक्स्ट दे दिया है कि भाई मैं एक scenario-based, अ, interview के लिए प्रिपेयर कर रहा हूं, और आप टॉपिक भी दे दो कि Kubernetes, टेराफॉर्म, जो भी आपको फेवरेट टॉपिक लगे वो।
अब act as an experienced Kubernetes engineer and asked me challenging real world scenario based questions to test my knowledge. तो यहाँ पे आपने चैट जीपीटी को एक टास्क दे दिया है कि आपको एक Kubernetes engineer की तरह सोचना है और scenario-based क्वेश्चन के आंसर बड़े बढ़िया क्वेश्चंस पूछने हैं मेरे से। Okay, for each question provide constructive feedback on my response and guide me how I can improve. ये हो गया। Focus on topics like troubleshooting pod failures, managing resource limits, scaling and ये सब चीज़ें। Once the uh, feedback is provided, also simulate the ideal answer for each question to help me learn. तो इससे क्या होगा, आपको तगड़े तगड़े real world scenario based questions मिलेंगे, आप उस क्वेश्चन को आंसर करोगे, आपके ये टॉपिक्स रहेंगे, ये जनरली जो पूछे जाते हैं, और फिर आपको एक आइडियल आंसर भी देगा। चलो इसको एंटर कर देते हैं। तो जैसे ही आपने इसको एंटर किया, Scenario 1, troubleshooting pod failure. You are managing a Kubernetes cluster. One of your pod gets stuck in a crash loop back off. लियो, जिस चीज के लिए हम एग्जाम्पल के तौर पे ले रहे थे Kubernetes में, वही एक चैट जीपीटी ने एज अ क्वेश्चन दे दिया। तो आपका answer, provide your response, I offer constructive feedback and an ideal answer based on your input. अब आपका जो आंसर है वो आप यहाँ पे ऑडियो के थ्रू भी दे सकते हो और यहाँ पे आप टेक्स्ट के थ्रू भी दे सकते हो। लेट्स से मैंने टेक्स्ट के थ्रू दे दिया पी ए एस टी कि मैंने प्रॉब्लम आइडेंटिफाई की, अप्रोच मैंने क्या किया, फिर मैंने स्टेप्स क्या लिया, टूल्स जो मैंने यूज किए हैं। तो ये मैंने कुछ एक रफ आंसर अपने लिए दे दिया। लेट्स सी, अब इस पे चैट जीपीटी एक्ट करेगा एंड फीडबैक देगा। Your approach is good but it could be more structured to ensure no key aspect are miss. तो जनरली हम लोग जब क्लियरली सोचते नहीं है, हम लोग अपने आंसर को स्ट्रक्चर नहीं कर पाते, तो वो बता रहा है। तो is the kubectl log is the right step and clearly outline the exact kubectl commands, वो, वो सब ऑब्वियसली आपको करना पड़ेगा। अब आइडियल आंसर सुनो। Steps to troubleshoot a container in crash loop back off. पहले लॉग्स चेक करो, फिर डिस्क्राइब करो, कॉन्फ़िगरेशंस चेक करो, वेरीफाई करो, वैलिडेट करो, रिसोर्सेज चेक करो, कंटेनर के अंदर जाके देखो एंड सो ऑन। बट क्या आप देख सकते हो कि आपको सिर्फ इतने प्रॉम्प्ट से आपको एक scenario आ गया, आपने उसका आंसर दिया, उस आंसर पे आपका फीडबैक मिला और उसका एक आइडियल आंसर भी आया। अब आप ऐसे कर सकते हो, create 10 such difficult scenarios and share the answers as well. अब आप क्या कर सकते हो, आप ऐसे तगड़े तगड़े सिनेरियोज निकलवा सकते हो चैट जीपीटी से एंड उसके आंसर्स भी निकलवा सकते हो और मस्त अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो for any scenario based question. अब आपको ऐसे और भी रिसोर्सेज चाहिए तो मैंने trainwithshubham dot com पे आपके लिए डिजिटल प्रोडक्ट्स डाले हुए हैं, जहाँ पे आपको Docker, DevOps projects, Linux notes, सारे interview, last minute interview tips, networking के लिए, Kubernetes के लिए, Kubernetes scenario based interview question, हमने सारे चीज़ें इधर डाले हुए हैं, आप वो भी चेक कर सकते हो। मैंने कोर्सेज में भी डाले हुए हैं, अब तो English, Hindi, recorded interview pro, DevOps interview pro, जहाँ पे आपको सब क्रेजी चीज़ें मिलने वाली है, वो सब मैंने इधर ही डाला हुआ है। तो आप ज़रूर इसको चेकआउट कीजिए for resources, plus chat GPT को चेकआउट कीजिए for more scenario based question. And I would highly recommend कि एक बार आपकी तैयारी अच्छे से हो जाए, फिर आप मस्त interview में जाओ, मस्त फोड़ो, and I am pretty sure आप interview बहुत अच्छे से क्रैक कर लोगे। तो I hope इस वीडियो से आपको एक आइडिया लग गया होगा कि क्यों आप scenario-based interview में फेल हो रहे हो, क्योंकि आपका स्ट्रक्चर सही नहीं है, आप कामली सोचते नहीं हो, लॉजिकली आंसर नहीं दे पाते हो एंड प्रिपेयर्ड नहीं हो। तो अच्छे से प्रिपेयर करो, बढ़िया अपने आंसर्स बनाओ एंड देखते रहो train with shubham channel. I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। यहाँ तक वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। देखते रहिए train with shubham channel. Thanks for watching.